हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि साइंस में एनसीईआरटी से कंप्लीट पढ़ा चुकी हूँ। सिक्स टू एट जो साइंस की एनसीईआरटी की बुक चलती है उससे मैंने साइंस को कंप्लीट पढ़ा दिया है और अब मैं साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवा रही हूँ। तो ये ग्यारहवां वीडियो है और इसके पहले दस वीडियो आ चुके हैं। मैंने प्ले लिस्ट बना दी है, वहां पर आप सभी वीडियो एक साथ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो देखने के बाद यदि आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न लिखा है, नीचे दिए गए कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन दिया गया है, कारण दिया गया है। अभिकथन है, पीने के पानी को उबालकर पीना हेपेटाइटिस ए के विरुद्ध एक प्रभावशाली बचाव का उपाय है। कारण दिया गया है, हेपेटाइटिस ए एक बैक्टीरिया जनित रोग है जो मुख्य रूप से जल द्वारा संचरित होता है। तो पीने के पानी को उबालकर पीना हेपेटाइटिस ए के विरुद्ध एक प्रभावशाली बचाव का उपाय है। अभिकथन बिल्कुल सही है, लेकिन कारण कह रहा है कि हेपेटाइटिस ए बैक्टीरिया जनित रोग है, तो ये गलत है क्योंकि यह विषाणु से फैलने वाला रोग है, वायरस से फैलने वाला रोग है, बैक्टीरिया से नहीं फैलता। तो अभिकथन इसमें सही हो गया, ए सही लेकिन आर गलत, सी विकल्प इसमें आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, एक तत्व एक्स ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके एक ऑक्साइड बनाता है जिसका विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है। निम्न में से एक्स हो सकता है। पहला विकल्प है सोडियम, दूसरा है सल्फर, तीसरा है हीलियम और चौथा है कॉपर। तो नीले लिटमस को लाल करता है अम्ल, और इसमें क्या कह रहा है कि तत्व एक्स ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके ऑक्साइड भी बना रहा है, यानी कि जो तत्व है वह होगा सल्फर। बी विकल्प इसमें सही हो जाएगा। यह ऑक्सीजन से क्रिया करके सल्फ्यूरस अम्ल देता है SO2, तो इसमें आपका जो बी विकल्प है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किन परिस्थितियों में वायु में ध्वनि की चाल अधिकतम होगी? पहला विकल्प है शुष्क जीरो डिग्री सेल्सियस पर शुष्क वायु में, दूसरा है जीरो डिग्री सेल्सियस पर आर्द्र वायु में, तीसरा है चालीस डिग्री सेल्सियस पर शुष्क वायु में और चौथा है चालीस डिग्री सेल्सियस पर आर्द्र वायु में। तो ध्वनि जो है कंपन के द्वारा उत्पन्न होती है। ध्वनि के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, निर्वात में ध्वनि का गमन नहीं होता। ये सब बातें आपको हमेशा ही याद रखनी है। अब इसमें पूछा गया है कि किन परिस्थितियों में वायु किन परिस्थितियों में वायु में ध्वनि की चाल अधिकतम होगी। तो नम वायु में 40 डिग्री सेल्सियस पर, यानी जो आर्द्र वायु है उसमें, और तापमान कितना होना चाहिए 40 डिग्री सेल्सियस, तो इसमें वायु में ध्वनि की चाल अधिकतम होगी। डी विकल्प इसमें सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, निम्नलिखित में से कौन सा समूह वस्तु का सदैव आभासी प्रतिबिंब बनाता है? पहला है उत्तल लेंस, उत्तल दर्पण, समतल दर्पण। दूसरा है उत्तल दर्पण, अवतल लेंस, समतल दर्पण। तीसरा विकल्प है अवतल दर्पण, उत्तल लेंस, अवतल लेंस और चौथा है उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, समतल दर्पण। तो उस समूह को बताना है जिसमें हमेशा वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है। तो आभासी प्रतिबिंब बनता है उत्तल दर्पण में, अवतल लेंस में और समतल दर्पण में, यानी आपका जो बी विकल्प है वही इस प्रश्न। तो जो उत्तल दर्पण होता है इसमें सदैव सीधा और आभासी प्रतिबिंब बनता है। अवतल लेंस में जो प्रतिबिंब बनता है वह वस्तु के आकार से छोटा होता है और प्रतिबिंब आभासी सीधा और छोटा होता है, ये आपको याद रखना है। और समतल दर्पण में भी प्रतिबिंब जो है आभासी और सीधा होता है, तो तीनों में ही प्रतिबिंब आभासी बनता है, तो इसीलिए बी विकल्प इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। एक मेज पर स्थिरावस्था में रखी हुई किताब के संदर्भ में निम्न में से क्या सही है? पहला विकल्प है स्थैतिक घर्षण एकमात्र बल है जो उस पर लग रहा है। दूसरा है गुरुत्वाकर्षण एकमात्र बल है जो उस पर लग रहा है। तीसरा है उस पर कोई बल नहीं लग रहा। और चौथा है उस पर संतुलित बलों का एक युग्म लग रहा है। तो इसमें न्यूटन के तीसरे नियम के अनुसार जो क्रिया प्रतिक्रिया वाला नियम होता है, जिसमें बताया जाता है कि जब दो पिंड ए और बी एक दूसरे पर बल लगाते हैं तो ए द्वारा लगाया गया बल बी और ए द्वारा लगाए गए बल के बराबर और विपरीत होता है। तो इसी प्रकार से जब पुस्तक को मेज पर रखा जाता है तो पुस्तक पृथ्वी की ओर आकर्षित होती है, एक क्रिया शक्ति है, जबकि पृथ्वी पुस्तक को आकर्षित करती है, यह एक प्रतिक्रिया बल है। मेज सिर्फ संपर्क बल बना रही है क्योंकि यह पृथ्वी और पुस्तक के बीच में है। यहाँ पृथ्वी और पुस्तक क्रिया प्रतिक्रिया युग्म बना रहे हैं, लेकिन मेज और पुस्तक नहीं बना रहे हैं, ये आपको याद रखना है। पृथ्वी और पुस्तक के बीच बल कार्य कर रहे हैं। अतः क्रिया और प्रतिक्रिया बल मेज पर विराम अवस्था में रखी पुस्तक पर कार्य करते हैं, तो यहाँ पर संतुलित बलों का एक युग्म कार्य कर रहा है। डी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप है? पहला विकल्प है कोक, दूसरा है कोलतार, तीसरा है कोयला गैस और चौथा है चारकोल यानी कि कास्ट कोयला। तो इसमें कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप पूछा गया है, तो कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप होता है कोक, यानी पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। कोलतार जो है इन सब के बारे में भी जान लीजिए। तो कोलतार कोयला गैस और कोक की तैयारी में उप उत्पाद के रूप में उत्पादित एक गाढ़ा काला द्रव होता है। कोयला गैस क्या है? यह कोयले से बना एक ज्वलनशील गैसीय ईंधन है। और चारकोल क्या है? यह एक काला कार्बन अवशेष है जो भार में हल्का होता है। तो इन सब के बारे में भी जानना आवश्यक है। यहाँ कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप पूछा गया था, तो ए विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक कोशिकीय जीवों का समूह है? पहला विकल्प है ईस्ट, हाइड्रा, अमीबा, दूसरा है समुद्री एनिमोन, पैरामीशियम, बैक्टीरिया, तीसरा है ईस्ट अमीबा बैक्टीरिया और चौथा है हाइड्रा, समुद्री एनिमोन, पैरामीशियम। तो इसमें एक कोशिकीय जीवों का समूह बताना है। तो आप सभी लोग जानते हैं जिनमें एक कोशिका होती है वो एक कोशिकीय कहलाते हैं। तो ईस्ट, अमीबा, बैक्टीरिया ये सभी एक कोशिकीय जीव हैं, तो सी विकल्प इसमें आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है एक परिवार ने कार द्वारा दिल्ली से जयपुर तक यात्रा की। यात्रा के आरंभ में पथमापी का पाठ्यांक चार हजार एक सौ सत्तावन था और यात्रा के अंत में चार हजार चार सौ छत्तीस किलोमीटर था। यदि वह यात्रा पूरी करने में उन्हें पाँच घंटे दस मिनट लगे तो उनकी औसत चाल क्या थी? इस तरीके का प्रश्न मैंने पहले भी प्रैक्टिस में लिखा लिया है, तो आप लोगों को इसे सॉल्व करने का तरीका पता होगा कि जो अंत का पाठ्यांक होता है उसमें से प्रारंभिक पाठ्यांक को घटा देते हैं। तो इस प्रश्न में चाल पूछी गई है और चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। दूरी हमें दी नहीं गई तो दूरी हम निकालेंगे, अंत के पाठ्यांक में से प्रारंभिक पाठ्यांक को घटा देंगे, दो सौ उन्यासी मिल जाएगा। समय हमें दिया है पाँच घंटे दस मिनट, तो पाँच घंटे हैं, दस मिनट को भी घंटे में बदल लेंगे तो हमें मिल जाएगा दशमलव एक छः और पाँच घंटे उसमें जोड़ देंगे तो दूरी बटे में समय यानी समय हमने निकाल लिया पाँच दशमलव एक छः, इससे दे देंगे भाग, हमें मिलेगा चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। सी विकल्प इसमें सही हो जाएगा। बस आपको क्या करना है, अंत वाले पाठ्यांक में से पहले वाले पाठ्यांक को घटा देना है, दूरी निकल कर आ जाएगी। पाँच घंटे और दस मिनट, दस मिनट को घंटे बनाने के लिए साठ से भाग देंगे तो हमें मिलेगा दशमलव एक छः और पाँच घंटे पहले से ही है तो पाँच दशमलव एक छः घंटे समय हो जाएगा। इसी से दो सौ उन्यासी में भाग दे देंगे, सी विकल्प इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
लिखा है, निम्नलिखित किन परिघटनाओं का कारक पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूर्णन को कहा जा सकता है? पहला है पवन की दिशा का सटीक उत्तर दक्षिण दिशा से विचलन, दूसरा है दिन व रात का बनना और चौथा है ऋतुओं का बनना। तो पूछा गया है किन परिघटनाओं का कारक पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन कहा जाता है? तो पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना घूर्णन गति कहलाता है। तो इसमें पहला सही है पवन की दिशा का सटीक उत्तर दक्षिण दिशा से विचलन, और दूसरा सही है दिन और रात का बनना। दिन और रात क्यों होते हैं? पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूमने के कारण, और पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर 24 घंटे में पूरा कर लेती है, तो ये भी आपको याद रखना है। अब पूछ लिया जाए कि पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा कितने समय में पूरी कर पाती है, तो पृथ्वी सूर्य के चारों ओर एक पूर्ण परिक्रमण 365 दिन में पूरा कर पाती है, तो ये भी आपको याद रखना है। तो इसमें पहला दूसरा सही है, यानी कि पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। और अब इसमें जो सी लिखा हुआ है कि ऋतुओं का बनना, तो ऋतुओं का बनना पृथ्वी के परिक्रमण पर निर्भर करता है, यानी कि घूर्णन पर निर्भर नहीं करता। सूर्य के चारों ओर जो परिक्रमा पृथ्वी करती है उसके कारण ऋतुओं का परिवर्तन और ऋतुओं का बनना होता है, तो इसीलिए इसमें सी नहीं आया है। पहला और दूसरा इसमें सही है, पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है एक गुलाब सूर्य के प्रकाश में लाल दिखाई देता है, हरे प्रकाश में यह गुलाब किस रंग का दिखेगा? पहला विकल्प है लाल, दूसरा है काला, तीसरा है हरा और चौथा है पीला। तो सूर्य के प्रकाश में गुलाब लाल दिखाई दे रहा है, लेकिन यही गुलाब हरे प्रकाश में काले रंग का दिखाई देगा, तो इसमें बी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। ये प्रश्न पूछा गया है तो इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। यदि पानी में नमक मिला दिया जाए तो पानी के क्वथनांक और हिमांक बिंदु पर क्रमशः क्या असर पड़ेगा? पहला विकल्प है दोनों बढ़ जाएंगे, दूसरा है क्वथनांक बढ़ जाएगा किंतु हिमांक बिंदु घट जाएगा, तीसरा है हिमांक बिंदु बढ़ जाएगा किंतु क्वथनांक घट जाएगा और चौथा है दोनों घट जाएंगे। तो क्वथनांक क्या होता है और हिमांक क्या होता है ये पहले जान लीजिए। तो क्वथनांक वह तापमान होता है जिस पर किसी द्रव का बाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है, यानी कि जो क्वथनांक है, क्वथनांक वह तापमान है जिस पर कोई द्रव उबलने लगता है, अपनी सामान्य भाषा में समझ लीजिए। और हिमांक क्या होता है? वह न्यूनतम तापमान जिस पर द्रव जमने लगता है और ठोस बन जाता है, तो वह हिमांक कहलाता है। अब इसमें लिखा है कि यदि पानी में नमक मिला दिया जाए तो क्वथनांक और हिमांक बिंदु पर क्या असर पड़ेगा। तो यदि नमक मिला देते हैं हम पानी में तो क्वथनांक जो है वह बढ़ जाएगा और जो हिमांक है वह घट जाएगा। तो बी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अंग पक्षियों में नहीं पाया जाता? पहला विकल्प है मूत्राशय, दूसरा है आंत, तीसरा है यकृत और चौथा है वृक्क। तो जो पक्षी होते हैं इनमें मूत्राशय नहीं पाया जाता है। तो पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से स्तनधारियों में मल और मूत्र का अलग अलग उत्पादन होता है उस उसी तरीके से पक्षियों में नहीं होता। पक्षियों में मल और मूत्र का अलग अलग उत्पादन नहीं होता। अवस्कर एक ही समय में दोनों अपशिष्ट उत्पादों को निकालता है, यानी क्लोका। तो इसमें जो ए विकल्प है यही इस प्रश्न का उत्तर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है अधिकांश पौधे मिट्टी से नाइट्रोजन निम्नलिखित रूप में प्राप्त करते हैं। पहला है मुक्त नाइट्रोजन, दूसरा है नाइट्रिक अम्ल, तीसरा है अमोनियम क्लोराइड और चौथा है नाइट्रेट्स। तो जो पौधे होते हैं मुक्त नाइट्रोजन गैस का सीधे उपयोग नहीं कर सकते। उपयोग करने से पहले इसे नाइट्रोजन युक्त यौगिकों में स्थिर किया जाना चाहिए। तो इसीलिए जो पौधे होते हैं वे मिट्टी से नाइट्रोजन को नाइट्रेट के रूप में प्राप्त करते हैं। डी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। वायुमंडल में नाइट्रोजन का कितना प्रतिशत है आप लोग कमेंट में जरूर बताइए। अगला प्रश्न देखते हैं। कॉलम ए में दिए गए अम्लों का कॉलम दो में दिए गए उन खाद्य पदार्थों से मिलान कीजिए जिसमें वे पाए जाते हैं। अम्ल दिए गए हैं, एक तरफ खाद्य पदार्थ दिए गए हैं और हमें मिलान करना है। तो पहला लिखा है एसिटिक अम्ल। तो एसिटिक अम्ल किसमें पाया जाता है? सिरके में पाया जाता है, आप सभी लोग जानते हैं। लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल दही में पाया जाता है। ऑक्जेलिक अम्ल ये पालक में पाया जाता है और साइट्रिक अम्ल ये नींबू में पाया जाता है। यानी कि ए का चौथा, बी का तीसरा, सी का पहला और डी का दूसरा, यानी चौथा विकल्प आपके प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। और ये इस तरीके से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है कि पालक में कौन सा अम्ल पाया जाता है, चार विकल्प दिए गए हैं। नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है, चार विकल्प दिए गए हैं। तो आपको इस तरीके से भी याद रखना है और मिलान करने के लिए भी आ जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग उर्वरक के रूप में नहीं किया जाता? पहला है अमोनियम सल्फेट, दूसरा है पोटेशियम नाइट्रेट, तीसरा है कैल्शियम सुपरफॉस्फेट और चौथा है कैल्शियम कार्बोनेट। तो उर्वरक के रूप में जिसका उपयोग नहीं किया जाता, ये बताना है, लेकिन पहले आपको उर्वरक तो जानना आवश्यक है। कुछ लोग जानते भी हैं, कुछ लोग नहीं जानते, तो इसीलिए मैं बता देती हूँ कि उर्वरक वे रासायनिक पदार्थ हैं जो फसलों की उत्पादकता बढ़ाने के लिए आपूर्ति किए जाते हैं। उर्वरकों में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम सहित पौधों के लिए पौधों के लिए आवश्यक तत्व होते हैं। तो जो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम है, इसे शॉर्ट में एनपीके कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। अब इसमें पूछा गया है कि किस पदार्थ का उपयोग उर्वरक के रूप में नहीं किया जाता, तो कैल्शियम कार्बोनेट का उपयोग उर्वरक के रूप में नहीं किया जाता, तो डी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के निम्न राज्यों में से किसके चक्रवात से प्रभावित होने की संभावना सबसे अधिक है? पहला है हरियाणा, दूसरा है मध्य प्रदेश, तीसरा है आंध्र प्रदेश और चौथा है उत्तराखंड। तो भारत के निम्न राज्यों में किसके चक्रवात से प्रभावित होने की संभावना सबसे अधिक है? तो वह है आंध्र प्रदेश। सी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अब चक्रवात क्या होता है? तो चक्रवात हवाओं का एक तंत्र है जो एक सामान्य उपकेंद्र के साथ विपरीत घूर्णन करता है। ये आमतौर पर निम्न दाब वाले क्षेत्रों में उत्पन्न होते हैं। चक्रवाती विक्षोभ के कारण मानसूनी हवाओं में परिवर्तन होता है, तो ये आपको याद रखना है। अब जो तटीय क्षेत्र हैं वहां पर चक्रवात के आने की संभावना सबसे अधिक होती है, तो इनमें से जो आंध्र प्रदेश है ये तटीय क्षेत्र है, तो इसीलिए यहाँ पर चक्रवात की संभावना अधिक है। सी विकल्प इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से जीवों का कौन सा युग्म बडिंग यानी मुकुलन द्वारा प्रजनन करता है? पहला है हाइड्रा अमीबा, दूसरा है अमीबा पैरामीशियम, तीसरा है ईस्ट हाइड्रा और चौथा है पैरामीशियम ईस्ट। तो आप सभी लोगों को मैं मुकुलन, विखंडन इन सभी के बारे में पढ़ा चुकी हूँ। तो पादपों में प्रजनन जब मैंने लेसन पढ़ाया तो मैंने उसमें सभी के बारे में डिटेल में बताया था। आप लोग अभी भी समय है, आप लोग सभी वीडियो देख सकते हैं। प्लेलिस्ट पर जाइए, सभी वीडियो देख लीजिए। और मैंने लेसन का नाम डाल रखा है, तो आपको जो भी लेसन पढ़ना हो आप वही लेसन भी पढ़ सकते हैं। तो इसमें पूछा गया है कि किसमें मुकुलन द्वारा प्रजनन होता है, तो ईस्ट और हाइड्रा में मुकुलन द्वारा प्रजनन होता है। सी विकल्प इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी धातु अन्य सभी को उनके लवणीय विलयनों से विस्थापित कर सकती है? पहला विकल्प है कॉपर, दूसरा है आयरन, तीसरा है सिल्वर और चौथा है जिंक। तो अधिक अभिक्रियाशील धातु कम अभिक्रियाशील धातु को उसके लवण के विलयन में से विस्थापित कर देती है और जो अधिक अभिक्रियाशील धातु हैं अभिक्रिया श्रेणी में इन्हें ऊपर रखा गया है।
तो इसमें पूछा गया है कि कौन सी धातु अन्य सभी को उनके लवणीय विलयनों से विस्थापित कर सकती है? तो जो अन्य सभी को उनके लवणीय विलयनों में से विस्थापित कर सकती है वह है जिंक। डी विकल्प इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, ईंधनों के अपूर्ण दहन से उत्पन्न होने वाली वह गैस कौन सी है जो विषैली है और रुधिर की ऑक्सीजन वाहक क्षमता को घटा देती है? पहला विकल्प है कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा है कार्बन मोनोऑक्साइड, तीसरा है नाइट्रोजन ऑक्साइड और चौथा है सल्फर डाइऑक्साइड। तो इसमें पूछा गया है कि ईंधनों के अपूर्ण दहन से जो गैस उत्पन्न होती है वह विषैली है और रुधिर की ऑक्सीजन वाहक क्षमता को घटा देती है, तो वह है कार्बन मोनोऑक्साइड। बी विकल्प इसमें सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चल, कोई 200 किलोग्राम का द्रव्यमान का पिंड किसी चिकने घर्षण रहित क्षैतिज पृष्ठ पर 5 मीटर प्रति सेकंड के नियत वेग से फिसल रहा है। इसी पिंड को इसी वेग से गतिमान बनाए रखने के लिए आवश्यक बल है। तो इसमें बल और वेग इनके बारे में पहले जान लीजिए। तो बल वह कारक है जो किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन ला सकता है। जब किसी स्थिर वस्तु पर बल लगाया जाता है तो बल के प्रभाव में वह गति करने लगती है। बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है और बल एक सदिश राशि है। वेग क्या है? तो समय की एक इकाई में एक गतिमान वस्तु द्वारा एक निश्चित दिशा में तय की गई दूरी वस्तु का वेग कहलाती है। वेग भी सदिश राशि है और वेग का एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है। अब इसमें कहा गया है कि पिंड जो है 200 किलोग्राम का है और इसी पिंड को इसी वेग से गतिमान बनाए रखने के लिए, और जो वेग है वह नियत है, यानी एक ही वेग से वस्तु गतिमान है, यानी कि नियत वेग से गति कर रही है, तो त्वरण होगा शून्य। बल पूछा गया है, बल बराबर होता है F इंटू ए, यानी द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल। त्वरण शून्य है तो बल भी कितना होगा? शून्य ही होगा। तो डी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तो 20 प्रश्न आपके एनसीईआरटी बेस्ड थे। अब अगले 10 प्रश्न पेडागॉजी के हैं। तो चलिए पेडागॉजी के प्रश्नों को हल कर लेते हैं। लिखा है, विज्ञान में रचनात्मक आकलन क्यों महत्वपूर्ण है? पहला है, यह लेना आसान है। दूसरा है, यह शिक्षार्थियों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण के विकास में सहायक है। तीसरा है, यह निदानात्मक है। और चौथा है, यह विज्ञान को अच्छे प्रकार से समझने में सहायक है। तो विज्ञान में रचनात्मक आकलन महत्वपूर्ण होता है क्योंकि यह निदानात्मक है। रचनात्मक आकलन जो होता है यह एक विस्तृत विविधता को संदर्भित करता है जिसका उपयोग शिक्षक एक पाठ, इकाई या पाठ्यक्रम के दौरान छात्रों की समझ, अधिगम की जरूरतों और शैक्षणिक प्रगति की प्रक्रिया में मूल्यांकन के लिए करते हैं। और इसी से हमें पता चलता है कि बच्चे कहाँ पर पीछे हैं, क्या उन्हें पता है, क्या नहीं पता है। तो यह निदानात्मक होता है। तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
लिखा है, विज्ञान विद्यालय में विज्ञान मेले का आयोजन क्यों किया जाता है? पहला है शिक्षार्थियों को विज्ञान में उच्च शिक्षा के लिए तैयार करने। दूसरा है शिक्षार्थियों को उनकी परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करने में सहायता करने के लिए। तीसरा है शिक्षार्थियों में विज्ञान शिक्षार्थियों में विज्ञान में सृजन एवं प्रयोग करने की क्षमता का विकास करने के लिए। और चौथा है शिक्षार्थियों का उनके प्रदर्शन के आधार पर मूल्यांकन करने के लिए। तो विद्यालयों में विज्ञान मेले का आयोजन किया जाता है ताकि जो शिक्षार्थी हैं विज्ञान में सृजन एवं प्रयोग करने की क्षमता को विकसित कर सकें। तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, यानी शिक्षार्थियों में विज्ञान में सृजन एवं प्रयोग करने की क्षमता का विकास करने के लिए। तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, एक शिक्षक के नाते निम्नलिखित में से आप शिक्षण में वैज्ञानिक विधा के लिए सबसे उपयुक्त समझते हैं। पहला है शिक्षार्थियों को कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करना। दूसरा है अवधारणाओं के शिक्षण हेतु तकनीकी का प्रयोग दिखाना। तीसरा है शिक्षार्थियों को परियोजनाएं देना। और चौथा है अवधारणाओं से संबंधित गतिविधियों को शिक्षार्थियों से कराना। तो इसमें पूछा गया है कि वैज्ञानिक विधा के लिए, यानी वैज्ञानिक दृष्टिकोण के लिए, तो वैज्ञानिक दृष्टिकोण का अर्थ उस दृष्टिकोण से है जो सीखने वालों में वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा देता है, ताकि वे वैज्ञानिक जानकारी का कुशलतापूर्वक प्रयोग करके वैज्ञानिक विचार तैयार कर सकें। तो यदि अवधारणाओं से संबंधित गतिविधियों को शिक्षार्थियों से कराया जाएगा तो वैज्ञानिक विधा के लिए ये सबसे उपयुक्त होगा। चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है एनसीएफ 2005 के अनुसार, एनसीएफ 2005 के अनुसार अच्छी विज्ञान शिक्षा जीवन के प्रति सत्य होती है, इसका अर्थ है। पहला विकल्प है विज्ञान बालक को कार्य करे, कार्य की दुनिया में प्रवेश हेतु तैयार करे। दूसरा है विज्ञान बालक को अर्थपूर्ण ढंग से व्यस्त रखने में सक्षम हो। तीसरा है विज्ञान बालक को वैज्ञानिक ज्ञान अर्जित करने की प्रक्रियाओं को सीखने लायक बनाए। और चौथा है विज्ञान आसान जीवन व्यतीत करने में सहायक हो। तो एनसीएफ 2005 के अनुसार अच्छी विज्ञान शिक्षा जीवन के प्रति सत्य होती है। तो इसका अर्थ पूछा गया है, तो इसका अर्थ है कि विज्ञान बालक को कार्य की दुनिया में प्रवेश हेतु तैयार करे। और इस तरीके के कई बार प्रश्न आए हैं और मैंने आपको डिटेल में बताया भी है। तो इसमें पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। एनसीएफ 2005 में क्या बताया गया है कि अच्छी विज्ञान शिक्षा वह है जो शिक्षार्थी के लिए सत्य हो, जीवन के लिए सत्य हो, सीखने वाले के वातावरण के लिए सत्य हो और विज्ञान के लिए सत्य हो। तो ये भी आपको साथ में याद रखना है। पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा वैज्ञानिक दृष्टिकोण का गुण नहीं है? पहला विकल्प है खुला मस्तिष्क, दूसरा है अधिक सीखने की उत्सुकता, तीसरा है समस्याओं के प्रति व्यवहार में वस्तुनिष्ठता और चौथा है कठिन कार्य।
तो इसमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण का गुण नहीं है पूछा गया है, तो कठिन कार्य वैज्ञानिक दृष्टिकोण का गुण नहीं है, तो चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से क्या एक विज्ञान की प्रकृति के संदर्भ में सही नहीं है, यानी जो गलत है वह बताना है। पहला है विज्ञान हमेशा अस्थायी है। दूसरा है विज्ञान संदेहवाद को बढ़ावा देता है। विज्ञान एक ज्ञान की रचना की प्रक्रिया है। और चौथा है विज्ञान की प्रकृति स्थिर है। तो इसमें लिखा है कि जो सही नहीं है वह बताना है, तो जो गलत है वह बताना है। तो विज्ञान की प्रकृति स्थिर है, ये गलत है, तो पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा डी, क्योंकि विज्ञान की प्रकृति स्थिर नहीं होती है। क्योंकि जो विज्ञान की प्रकृति है वह गतिशील है, क्योंकि विज्ञान नए शोध और आविष्कार का एक क्षेत्र है। अतः यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि विज्ञान प्रकृति में स्थिर नहीं है, और इसमें लिखा है कि स्थिर है, तो यही इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। विज्ञान की प्रकृति के बारे में और जो कथन है वो आपको जानना आवश्यक है कि विज्ञान सदैव अस्थायी होता है, विज्ञान संशयवाद को बढ़ावा देता है, विज्ञान जांच के दृष्टिकोण के रूप में है, विज्ञान सीखने का एक अंतः विषय है, अंतः विषय क्षेत्र है, विज्ञान प्रकृति को देखने का एक विशेष तरीका है, विज्ञान ज्ञान निर्माण की एक प्रक्रिया है। तो ये सब भी आपको साथ में याद रखना है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है निम्नलिखित में से किसका विकास विज्ञान द्वारा होता है? पहला है निष्पक्षता, दूसरा है वैज्ञानिक दृष्टिकोण, तीसरा है वैज्ञानिक स्वभाव और चौथा है स्थायी मानस प्रवृत्ति। तो जिसका विकास विज्ञान के द्वारा होता है वह हमें बताने हैं। तो निष्पक्षता, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, वैज्ञानिक स्वभाव, ए बी सी इसमें सही है, तीसरा विकल्प सही हो गया। स्थायी मानस प्रवृत्ति का विकास विज्ञान द्वारा नहीं होता, तो ए बी सी इसमें सही होंगे। अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है एक विज्ञान शिक्षक की भूमिका होनी चाहिए। पहला है छात्रों को प्रचुर विभिन्न सीखने के अनुभव प्रदान करना। दूसरा है छात्रों को उत्पाद आधारित शिक्षण अधिगम पर्यावरण प्रदान करना। तीसरा है सर्जनात्मक विचारों को रटने के अभ्यास में छात्र का मार्गदर्शन करना। और चौथा है उच्च संज्ञानात्मक क्षमताओं वाले प्रश्नों के निर्माण के लिए सभी छात्रों को प्रेरित करना। तो विज्ञान शिक्षक की भूमिका पूछी गई है, तो छात्रों को प्रचुर विभिन्न सीखने के अनुभव प्रदान करना पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, क्योंकि अब शिक्षक जो है सुगम करता है और शिक्षा बाल केंद्रित है, तो ये दोनों बातें भी आपको याद रखनी है। शिक्षक सुगम करता होता है तो छात्रों को प्रचुर विभिन्न सीखने के अनुभव प्रदान करना पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के अनुसार एक अच्छी विज्ञान शिक्षा, पहला है सीखने वाले के प्रति सच्ची होनी चाहिए, दूसरा है सीखने वाले के पर्यावरण के प्रति सच्ची होनी चाहिए, तीसरा है शिक्षक के प्रति सच्ची होनी चाहिए और चौथा है विज्ञान के प्रति सच्ची होनी चाहिए। तो अभी मैंने आपको बताया था कि एनसीएफ 2005 में क्या-क्या बताया गया है। तो एनसीएफ 2005 में बताया गया है कि जो अच्छी विज्ञान शिक्षा है वह सीखने वाले के प्रति सच्ची हो, सीखने वाले के पर्यावरण के प्रति सच्ची हो, विज्ञान के प्रति सच्ची हो, लेकिन शिक्षक के प्रति सच्ची हो ये नहीं बताया गया। तो ए बी डी इसमें सही है, यानी कि पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है, बच्चे के अपने क्षेत्र के लोगों में वायु प्रदूषण के स्रोतों की जागरूकता का सर्वे का संचालन करना निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञानात्मक प्रक्रिया उपरोक्त सीखने के उद्देश्य में रेखांकित क्रियापरक संचालन करना से सबसे अधिक संबंधित है? पहला है याद करना, दूसरा है बोध करना, तीसरा है सर्जन करना और चौथा है अनुप्रयोग करना। तो संचालन करना से जो सबसे अधिक संबंधित है वह है सर्जन करना। तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तो ये आखिरी प्रश्न था आज की वीडियो में। 20 प्रश्न आपके एनसीईआरटी बेस्ड थे और 10 पेडागॉजी के थे। किसी भी प्रश्न में आपको डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और अभी तक मैंने जितनी भी प्रैक्टिस करवाई है, किसी भी प्रैक्टिस वीडियो में आपको किसी भी प्रश्न में डाउट हो तो आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। मैं सभी का कमेंट पढ़ती हूँ और सभी को रिप्लाई भी देती हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।